तो आप नहीं नमास ना होगेगा क्योंकि अभी मैंने फेस्बुक को छोड़ा वा था लेकिन मैं तुबारा से आ गई हूं उसके उपर उपर ठीक है तो आपके साथ मतलब ठीक हो गया जनाब तो यह रही मैं आज आपके सामने फाइनली विद मास्क लेकिन क्योंकि मुझे आ क्योंकि मुझे सबसे पहले करनी है अपनी फ्रिज नीट फिर हम जो काम करेंगे सारे वन बाई वन में आपके साथ शेयर करूंगी और आज मैं बिल्कुल वीडियो को कट नहीं करूंगी यह हाथ में रहा मेरा फून का पैन और इसको यूज करते हुए मैं ऑन आफ जद्ध क्योंकि यहां पर बड़े बड़े मस्के में साइलों करते रहेंगे इस तरह यूस पैन पकड़ूंगे नौक पैन कहीं और चला जाए चैनल जी खोलते हम अपनी फ्रिज तो इसको नंबर न पर हम करेंगी और जना इस फ्रीज एंड फ्रीजर दोनों को पहले में इनको करूंगी सब और जो काम करने होंगे वो करके दोबार से सारी फ्रीज में रख देंगे और अपने लिए काम करेंगे असान में फ्रीज में खाली करी हूं तो यह देखें सब्सक्रान मुझे मास्क मिले हैं कुछ जो मैं रखके भूल गी हो थी और मैं यही सोचते रहती थी यह पतानी कहां पे चले गया है नहीं मिल रह बस गुम गया उंगे चलो कोई बाद नहीं मैंस हो गया आं मैंका यह आपको कि अधान पोगिष को कर देना है साफ एंड सुथरा तो करते हैं स्टार्ट कि अधास पेना डीक चलते रहेंगे दिए को चले ने अधी बाइस चले एंड बाइस बंद नहीं का लिए मैं तो एक और लिए पाव इसको उड़ें जाए कोऊ से इतालम कामें जाड़ा अब जी ये चट करें माँ आप मैंने फ्रिज और फ्रीजर को कर लिया है नीट और ये आज आपको साथ सद नजर आता रहेगा ये है मेरे हाथ में मैजिक इंजदी गलनी वैसे मैंने बड़ा काम की है और मुझे एक दम वे ती फ्रिज नीट एंड क्लीन नजर आ रही और क्य मेरा मकसिदी खाने का ये था कि जनाब मैंने यहां से अपना काम स्टार्ट किया है तो चले चलते हैं नेक्स्ट काम की तरफ अपने और अब मैं मिलवाती हूं आपको इस गन से जो के मैंने फ्रिज नीट की है तो कुछ फ्रिज में से निकला है और कुछ वैसे उपर अपर निकला है तो कि अब इसको रखोंगी नॉर्मन टम्परेचर होगा फिर पियोंगी इसे वहले कि रमजान आने से पहले मिलवा खराब हो चाहे ठीक हो गया जी अच्छ जी अब हम साथ में यह साथ जुशू विशू खाई है जो अने गंद मारे में यह भी डस पी मिलाइते ह सब कुछ देखेंगे आजागा सनास लाइफ इन जन्वी में आज आज आपको फह चीज ददर आएगी मैं क्या क्या कर रहें चाले जी कौम भी बहुत है करने वाले करते ताते हैं तेवर को ही मैंने सारा खाजी कर ली है और इसको फुर तब दे लिए मैंने आज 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 अज़ डिया पूरा काम कर रहें ठीक है इसकी भी एक आपको स्टोरी सुआती हुथ जब मैं कुई काम जटी थी थी ना अब बच्बं तो फ़ी मैं कह सकती तकरीव चार पन साल पहले कह ले एंग और सादी के बाद से जादा में रियाद रिए ज़्यूती है कि मैं को काम सा नहीं किया होता था तो भी मुझे तंग कर लोगी तुम आजी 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 ताम करती हो लेकिन फिर मैंने सोचा नहीं है थोड़ी सी आज़त दना ली चाहिए लेकिन अभी यह लगश होता है यह देखें आपको फ्रिक्स नेट की है देन मैंने अपना डाइनी टेपल नेट की है कि आदा काम लें अच्छे है अब मैं करूंगे अपला काम ठीक है यह यूटूब की वीडियो गवार आईगी है आज की वीडियो का मुझे बिल्कुल की आइडिया कैसे की आईगी तो ट्राइब करके मुझे पतन चलेगा कि कैसा रिजर्ट आता है आज आप लोगे कैसी लेडी मेडी है या सीधी सीधी है या वास में कोई असर असर प्रॉब्लम को लिए चले अब हम करते हैं काम अपने को स्टार्ट में इस तरह का चुकि ओं तो जब यह देखें मैं लेकर आयो है हो इसका गरमसाला कि पैकेट इस्तरह यह पैकेट्स है इनको ओपन करती हूं अब मुझे नहीं आइडिया है कि यह कैसे रहेंगे लेकिन मुझे इस वाल गिये नजर आए बनेवे पैकट्स मैंने का इससे अच्छी और कौन सी बात है चेक करने में क्या है हर चीज चेक करके आपको पता चलता ना कि वह कैसे किये अच्छा जी आपके मेरी अकल मलती कह ले मेरे ख्याल है कि अभी छह महीने को घर मसाला तो बन जो आपिए उसमें बेलिफ चेक करें कि इतने जादा पैक्ट्स में निकल आए है कि मैने पिलाव पकाना है बिरियानी पकानी है कि मैने घर मसाला अगाना है खैर मैं थोड़े से निकाल दुवी ओल्लामा आफ करें हैं केंडर ठीक है आप भी कहते होंगे कि मैं रमजान की सारी त्यारिया कर रही हूं लेकिन आपको ऐसी वीडियो किसे नहीं दिखाई होगी बिल्कुल डेसर टू दी पॉइंट आप देखते होंगे कि करम मसाला पिस्केयर लोगे जली से लसर अंदर पेस्ट बन गया और ये तो मैं भी यह सारी नहीं डालूंगी कोई एक कादर बीच में डालूंगी बस बाकी मैं सारा चेक करते हूं जो चीज काम होगी उसको बुरा करूंगी मुझे लग रहा है वैसे काफी है पूरा करने की जरूरत नहीं है अच्छा जी मेरे पास कॉफी ग्राइंडर है प्रॉपर गर्मसाले वाला ग्राइंडर नहीं है तो चलें स्टार्ट करते हैं यह देखें मैंने सब कुछ पकड़ लिया और अल्ला खेर करें गर्मसाला बरनी ना जाए आज लेकिन पैकेट पले को भी ट्राय करना चाहिए सारा कुछ यार नजर आरा पीच में मुझे कुछ ऐसा नह जाती हूं यह देखें बे लिफ्स चेक करें कितने सारे निकल आएं और इनको मैंने कर दिया साइब सेपरेट यह तो पूरा खांदान बन गया ठीक है और कुछ मैंने इसमें से यह क्या होती हैं सिनिमम स्टिक्स ओके यह भी मैंने निकाल दी है और यह वाला मैं आपको चे अगला काम करते हैं स्टार्ट लें जीकर मसाला हमाया हो गया है रेडी और यह देखें माशाला काफी सारा बन गया और जितना भी टाने से साथ गुज़र जाएगा तो आपको अच्छा जी अब हम इसको रेफिल करते हैं यह मेरे पास है जो सूका धन्या होता है लेकिन इस बढ़ा नहीं है ठीकर कोई बात नहीं इसलिए मैंने पैकट भी फिर छोटा ही खोल लिए कि यही ठीक है ठीक हो गया जराब इसमें भी थोड़ी से रेखें इसको फिल कर लखें लेकिन देखना की है कि इसमें आ जाएगी नहीं आएगी तो रहा है किस आपको सूचोंगी इसके अंदर ओ माय अगोट यह क्या हो गया कभी कभी ऐसा भी हो जाता है देखें ऐसे थोड़ा थोड़ा करते जो और अच्छा साना सारा फिल हो जाता है देखें मेरा है होगी कामियाब ठीक है तो अब हम बना लेते हैं जी जिन्रे गरलिक पेस्ट अगर यह भी रेड़ी होना तो समय लें आपकी जिन्दगी असान है क्योंकि इसका काम करना इतना मुश्किल लगता है उदर से अपना कुकिंग कर रहे होते हैं नार्मली भी में यह चीजें इस तरह कम असकम फ्रीजर में रख लेती हूं गारलिक को भी और जिंजर गारलिक दोनों ना मतलब क्यो इस बार इसमें हम डालेंगी जनाब ऑईल थोड़ा सा ओईल और थोड़ा सा पानी ज्यादा ने ज्यादा पानी से नहीं एक किसका कलर भी खराब हो जाता है और साथ यह अपना असल टेस्ट रहनों इसका खत्म हो जाता है तो पानी थोड़ा रखनेंगें ओके जी ट्रही जाता है कि जो मैंने टेस्ट आया सकता सम मैंने किसम आपनाया फ्रापर इस त만 से आपेंऑ अर्यक्रिक बाहत एंग खाल उता प्राइघ टोल पर अब रहा ही तो यह देखें जी यह हो गया और पीछे भी गिरें में ठीक है यह बिल्कुल नीट है इसको मैं इच्छा साफ किया थोड़ा सबस पानी यह ज्यादा नहीं है दो नीक टेबल स्पून के पास होगा अब इसमें तो आइल ले लेती हूं 5 आइशा टोग आट से पिसी तरह को यह हम इसी तरह को थे लंगे अलब करेंगो न्यचिने वह रड़ाु के जी थोड़ा सा आईखा भानी थोड़ा साथ आइल टीकँ स्वें दालदे को श्वड़्ए दीन को रहा है घुटित लाड़ा अ आप हैं जंचर गरलिक ग्राइब हो चुका जनॉआ और आप हम करेंगे ग्रीन चिलिस को बाइं मेरे पास कुछ यह बड़े साические इसके इस तरह से ज़ा progress और जैसे यह इनकों में बहुत ज़्यादा होता है तो मैं को लेवल रखूं की क्योंकि फिर जाया मिंची हो जेगी चले जी, sorry, इसके लिए फोड़ा सा स्टेंड मेरा हिल गया, no problem, इसको हम करते हैं, सारा cut, ताके अराम से इसमें यह हो जाए, शॉप, सेम इसी तरह हम चिली इसको भी grind करेंगे, थोड़ा सा oil, और थोड़ा सारा पानी, ठीक हो गया जी, इसको अब हम करते हैं, शॉप, अब जाती है इनको हम बॉक्स में शिफ्ट कर देते हैं ट्रांसफर कर देते हैं ये में बॉक्स लेकर आई थी लेकिन मुझे आइडिया नहीं था कि ये जेंजर गरलिक टेस्ट के लिए यूज होंगे और इस बार मैं इनको सेपरेट सेपरेट रखोंगी इनको मैंने बिल्कुल एक साथ नहीं रखना क्योंके फिर प्र इनको हो जाएगगए तमाग खराब और दूसरी बात ये भी है कि जब आप ये यश करते हैं आपको ठीक से आईडियआ हरे जाता है कि %, कभी इसे बबला जाते है तो ये देख है खर आपको दिल करेगा तो आप ये कर सकते हैं कोई यह जाएगा fridge में क्योंकि यह फ्रिज में खराब नी होता ठीक है और green chillies उनको भी हम करते हैं सेव और यह जाएंगी freezer में ठीक है जी यह रहा जी ziplock bag और इसमें आदे है green chillies मैंने ज्यादा सारी ग्राइंड्ड में की हैं इतनी सी chop की है और इनको इसमें रखने का मकसद यह है कि यह एजीली हमें जब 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 तो निकाल सकें अगर मैं किसी बॉल में रखती या कोई और किसी तरह से भी रखती क्यूबस भी बनाती तो वह हार्ड हो जाते लिकिन मुझे ऐसे एजी ज़ादा लग रहा था कि म आए क muchís एक टॉ मुझे के अपने वीडिया का ना किके ना में विडियो स्टार्ट गी है तो मैं घ्यूंदियाओक्यद पतने एक क्यों डिस्टर्ब होना स्टार्ट लोग और कियम शथा है क्या अपने बहुत ख्यार रख्या अर हम इस अना किस्त इस्टया बना को टो हुई पर बारीं है